नमस्कार। आने वाले वर्ष 2022 में कृषि फसलों में खास करके सोयाबीन, बिनौला खल और ग्वार कॉम्प्लेक्स में क्या रुझान रह सकता है, इसकी चर्चा करेंगे। तो शुरुआत सोयाबीन से करते हैं। हमने देखा कि पिछले साल यानी 2021 में सोयाबीन में काफ़ी उठापटक देखने मिली, जहां पर न्यू ऑल टाइम हाई 10,000 के ऊपर देखने मिले, वहीं पर 5,000 के लोज भी देखे गए। हालांकि जो क्लोजिंग है वो 6,200 के करीब देने में सफल हुई है प्राइजेस। आने वाले साल में ऐसा लगता है कि 4,500 से लेकर 5,000 का जो जोन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे नीचे बहुत ज़्यादा प्राइजेस को हम जाता हुआ नहीं देखेंगे। अपसाइड में पहले छमाही में हो सकता है कि हम दोबारा 8,000 तक प्राइजेस को रिगेन करता हुआ देखें और उसके बाद एक साल का अगर हम लक्ष्य लें तो दोबारा 10,000 तक के लेवल हमें सोयाबीन में देखने मिल सकते हैं। वहीं पर बिनौला खल की बात करें तो 3,100 के करीब यानी रिसेंट हाइस के आसपास ही क्लोजिंग देने में प्राइजेस कामयाब हुई हैं और हमने काफ़ी शानदार रिकवरी 2,200 के करीब से देखी गई है। आ, तो ऐसा लगता है ये तेज़ी जारी रहेगी। पहले तिमाही की बात करें तो करीबन 3,400 का एक लक्ष्य लिया जा सकता है। छः महीनों की बात करें तो करीबन 4,000 के लेवल हो सकते हैं और पूरे साल में 4,400 तक के स्तर हमें देखने मिल सकते हैं, यानी करंट लेवल से करीबन ऑलमोस्ट 30 से 40 परसेंट की तेज़ी हमें आने वाले आ, साल में भी देखने मिल सकती है। वहीं ग्वार कॉम्प्लेक्स में भी एक उठापटक का माहौल देखा, जहां पर पहले छः महीनों में इस साल में, पिछले साल में हमने देखा था 2021 में कि काफ़ी फ्लैट सा कारोबार था, 3000 से 4000 के बीच प्राइसेस ट्रेड कर रही थी, लेकिन उसके बाद जब तेज़ी आई तो हमने 7000 तक के स्तर भी देख लिए ग्वार सीड में। उसी प्रकार हमने ग्वार गम में 13000 के ऊपर भी लेवल देखे और क्लोजिंग जो है वो ग्वार सीड में करीबन 6000 के आसपास आई और ग्वार गम में दस हज़ार सात सौ की क्लोजिंग देखी गई है। आने वाले साल में ऐसा लगता है कि जो तेज़ी पिछले साल देखी गई थी वो जारी रहेगी और हम ग्वार सीड में करीबन 7,800 से 8,100 तक के लक्ष्य देख पाएंगे, यानी करंट प्राइसेस से करीबन 1,700 से 1,800 रुपये की और तेज़ी हम देख पाएंगे। और उसी प्रकार ग्वार गम में मुझे लगता है कि हम करीबन 15,600 से 15,800 तक के स्तर देख पाएंगे एक साल के व्यू पॉइंट से। और यहीं छः महीने की बात करें तो ऐसा लगता है कि पहले छः महीनों में हम ग्वार गम में 13,500 और ग्वार सीड में करीबन 7,300 के लक्ष्य देख पाएंगे। तो तेज़ी जो है वो जारी रहने की उम्मीद दिखाई दे रही है ग्वार सीड और ग्वार गम में। तो ये था एक जायज़ा कि आने वाले नव वर्ष में जो मेन कमोडिटीज़ हैं जिनमें सबसे ज़्यादा वॉल्यूम अट्रैक्ट होते हैं और अच्छे ट्रेंड जो दिखा सकते हैं उसमें क्या रुझान रह सकता है। धन्यवाद।